हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर टेन ठोस आकारों का चित्रण प्रश्नावली 10.2 से क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, एक नगर के दिए हुए मानचित्र को देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमें ये एक नगर का मानचित्र दिया गया और यहाँ कुछ क्वेश्चन पूछे गए उनके आंसर देने हैं। ए पार्ट देखिए, इस मानचित्र में इस प्रकार रंग भरिए, नीला जल। देखिए इस मानचित्र में हमें रंग भरना है, दिया गया है कि जहाँ पर जल है वहाँ नीला रंग भरना है। तो इस मानचित्र में देखिए नीला रंग कहाँ भरा जाएगा, देखिए झील में नीला रंग भरा जाएगा, झील में जल होता है, ठीक है, झील में नीला रंग भरा जाएगा। और जहाँ ये जल संयंत्र है यहाँ नीला रंग भरा जाएगा। तो हम यहाँ दोनों जगह नीला रंग भरेंगे। तो देखिए यहाँ दोनों जगह मैंने नीला रंग भर दिया। फिर देखिए लाल फायर स्टेशन, जहाँ फायर स्टेशन है वहाँ लाल रंग भरना है। तो देखिए यहाँ पर यह है फायर स्टेशन, ठीक है, तो यहाँ पर लाल रंग भरेंगे। तो देखिए फायर स्टेशन में हमने लाल रंग भर दिया। फिर देखिए नारंगी लाइब्रेरी, जहाँ लाइब्रेरी है वहाँ नारंगी रंग भरना है। तो देखिए लाइब्रेरी में हमने नारंगी रंग कर दिया। फिर देखिए पीला स्कूल, जहाँ स्कूल है वहाँ पीला रंग करना है। तो देखिए यहाँ पर दो स्कूल हैं, एक तो प्राइमरी स्कूल है और एक सीनियर सेकेंडरी स्कूल है। तो यहाँ भी पीला रंग भरेंगे और यहाँ भी पीला रंग। तो देखिए इन दोनों जगह हमने पीला रंग कर दिया है। फिर देखिए लिखा है हरा पार्क, जहाँ पार्क है वहाँ हरा रंग करना है। तो देखिए ये है सिटी पार्क, तो यहाँ पर हरा रंग करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने हरा रंग कर दिया। फिर देखिए गुलाबी कॉलेज, जहाँ कॉलेज है वहाँ गुलाबी रंग करना है। तो देखिए यहाँ पर ये है सिटी कॉलेज, तो यहाँ पर गुलाबी रंग करना है, तो मैंने यहाँ पर ये गुलाबी रंग कर दिया। फिर देखिए बैंगनी अस्पताल, जहाँ पर अस्पताल है वहाँ बैंगनी रंग करना है। तो देखिए ये है अस्पताल, तो यहाँ पर मैंने ये बैंगनी रंग कर दिया। फिर देखिए भूरा कब्रिस्तान, जहाँ पर कब्रिस्तान है वहाँ भूरा रंग करना है। तो इस मानचित्र में देखिए यहाँ पर यह है कब्रिस्तान, तो यहाँ पर भूरा रंग करना था, तो यहाँ पर भूरा रंग कर दिया है। अब बी पार्ट देखिए, सड़क सी और नेहरू रोड के प्रतिच्छेदन पर एक हरा एक्स तथा गांधी रोड और सड़क ए के प्रतिच्छेदन पर एक हरा वाई खींचिए। देखिए कहा गया है कि जहाँ सड़क सी और नेहरू रोड मिल रहे हैं, यानी नेहरू रोड काट रहे हैं, वहाँ पर एक हरा एक्स खींचना है। तो मानचित्र में देखिए ये है नेहरू रोड और ये है सड़क सी। तो देखिए नेहरू रोड और सड़क सी यहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, यानी यहाँ पर मिल रहे हैं, तो यहाँ पर हम एक हरे रंग का एक्स खींचेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने हरे रंग का एक्स खींच दिया। फिर देखिए उन्होंने कहा है गांधी रोड और सड़क ए के प्रतिच्छेदन पर एक हरा वाई खींचे। अब जहाँ पर गांधी रोड और सड़क ए मिल रहे हैं वहाँ पर हरा वाई खींचना है। तो देखिए यहाँ पर गांधी रोड और सड़क ए यहाँ पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं, यहाँ पर काट रहे हैं, तो यहाँ पर हमने हरा वाई खींच दिया। अब सी पार्ट देखिए, लाइब्रेरी से बस डिपो तक एक छोटा सड़क मार्ग लाल रंग से खींचिए।
अब मानचित्र में देखिए ये है लाइब्रेरी और ये है बस डिपो। अब देखिए लाइब्रेरी से बस डिपो तक जाने के लिए तीन सड़क मार्ग हैं। पहला सड़क मार्ग देखिए क्या है, मैं यहाँ लाइब्रेरी से सड़क ए से होकर फिर गांधी रोड से होकर बस डिपो तक जा सकती हूँ, ठीक है। दूसरा मार्ग है कि मैं लाइब्रेरी से होकर ये नेहरू रोड से होकर होकर बस डिपो तक जा सकती हूँ। तीसरा सड़क मार्ग क्या है लाइब्रेरी से बस डिपो तक जाने का, देखिए यहाँ शास्त्री रोड से होकर फिर सड़क डी से होकर बस डिपो तक जा सकती हूँ। अब देखिए उन्होंने सबसे छोटा सड़क मार्ग जो है उसे लाल रंग से भरने को कहा है। अब अगर आप ये शास्त्री रोड वाला रास्ता देखें तो ये तो बहुत बड़ा हो रहा है, ठीक है, ये मार्ग तो बड़ा है। अब देखिए ये मार्ग बचा नेहरू रोड वाला और गांधी रोड वाला बचा, तो देखिए इन दोनों में ये नेहरू रोड वाला जो है छोटा है, तो हम ये वाला मार्ग जो है लाल रंग से भर देंगे। तो देखिए लाइब्रेरी से बस डिपो तक जाने वाला जो सबसे छोटा मार्ग है ये मैंने लाल रंग से भर दिया। ये नेहरू रोड वाला मार्ग सबसे छोटा है जिसे मैंने लाल रंग से भर दिया। अब डी पार्ट देखिए पूछा गया कौन अधिक पूर्व में है, सिटी पार्क या बाजार। तो देखिए ये पूर्व दिशा होती है, ये पश्चिम दिशा, ये उत्तर दिशा और ये दक्षिण दिशा। अब पूछा गया है कि सिटी पार्क और बाजार में से कौन है जो अधिक पूर्व की तरफ है। तो देखिए ये है बाजार और ये है सिटी पार्क। तो देखिए इन दोनों में से पूर्व की तरफ अधिक कौन है, सिटी पार्क है पूर्व की तरफ अधिक, तो आंसर क्या है, सिटी पार्क। तो डी पार्ट का आंसर है सिटी पार्क। अब ई पार्ट देखिए पूछा गया कौन अधिक दक्षिण में है, प्राइमरी स्कूल या सीनियर सेकेंडरी स्कूल। तो देखिए ये है दक्षिण दिशा। अब पूछा गया है कि दक्षिण की तरफ अधिक कौन है, प्राइमरी स्कूल या सीनियर सेकेंडरी स्कूल। तो देखिए दक्षिण के अधिक करीब कौन है, सीनियर सेकेंडरी स्कूल। तो आंसर है सीनियर सेकेंडरी स्कूल। तो ई पार्ट का आंसर है सीनियर सेकेंडरी स्कूल। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.